26 साल का एक लड़का था उसने सुसाइड कर लिया सिर्फ सेक्स टूर्शन रेकेट की वज़े से ओलाइन उसके साथ एक फ्रोड हुआ अम लोगो उसको फ्रोड ही कह सकते हैं उससे सेक्स टूर्शन, सेक्स की यानि इंटिमसी की वज़े से कुछ वीडियोस कैप्चर हो गई और उसके बाद उससे फिरोती मांगी गई और फाइनली ये बात इतनी जादा बढ़ गई कि उस लड़के ने सुसाइड कर ले अब इस वज़े से मैं राजी हुआ, इस वज़े से मुझे लगा कि आज मुझे इसके बारे में बात करनी चलिए और वो लड़का बैंगलोर का था, और वो लड़का जिसका नाम अविनाश था, वो IAS की तयारी कर रहा था अचानक से क्या होता है, उसे Facebook पे एक request आती है, नेहा नाम की लड़की की ठीक है, आप नाम पे मत जाएगा, बट धीरे-दीरे request आती है, बाते होने लगती है उसे नहीं पता था कि जो लड़की की request आ रही है, उसके पीछे एक racket काम कर रहा है दीरे दीरे बाते होने लगती, बाते और बढ़ने लगती हैं, दीरे दीरे और close आने लगते हैं, एक वक्त ऐसा आता है कि बैंगलोर की नहीं थी, समझ रहे हो, वो कभी मिले नहीं एक दूसरे से, कभी नहीं मिले, वो बैंगलोर की थी ही नहीं, कभी मिले नहीं, सिर्फ मोब लड़के को बोला कि तुम भी intimate video share करो तो गलती वहीं हो गई उस लड़के ने believe कर लिया और लड़के ने intimate videos, live videos जो भी था ऐसे video calls किये जिसकी वज़े से वो फस गया, वो video record हो गये, कुछ दिनों बाद वो लड़की गायब और लड़की के पीछे जो racket काम कर रहा था, उसने अब उस लड़के को परिशान करना शुरू किया, उसने video forward किया और कहा कि आपने अगर इतने तो हमें videos आपकी family को भीज देंगे या सोशल मीडिया पे डाल देंगे, दरके मारे, क्योंकि हम इसके बार में बात नहीं करना चाहते हैं, ठीक है, it's not like खाना खाया है, it's about intimacy share किय जो कि इंडिया में एक taboo है, इसके बार में लोग बात नहीं करते, generally, ठीक है, so, जब ऐसा कुछ हुआ, तो उसे ऐसा लगा कि यार, अगर ये चीज़ पब्लिकली चली गई, तो मेरी इज़त का क्या होगा, घर पे मुझे लोग कैसे देखेंगे, मैं IAS की त्यारी करने आय और चाहिए, ऐसे करके वो पैसे मांगते गए, मांगते गए, मांगते गए, वक्त ऐसा आया कि उससे संबलाई नहीं, अब उसके पास पैसे इतने कहां से होते, finally, उस लड़के ने ये सोचा कि शायद मैं अपनी जिन्दगी खतम कर लूँ, तभी ये जो जंजट है वो खत कर लिया, बात यहीं तक खतम नहीं हुई, इतनी बुरी, मतलब मैं कहता हूँ कि शायद कभी कबार ऐसा लगता है कि इंसानियत पूरी तरह से खतम हो चुग, एक फैमली जिसने अपना 26 साल का लड़का को दिया, वो लड़की फिर से उसकी बेहन को कॉंटेक्ट करती है, प जब वो ऐसा बात बोलती है, तो वो उसकी sister कहते है कि अब he is no more, वो अब जिन्दा नहीं है, अब देखिए उसके बात क्या होता है, वही रैकेट वापस से अभिनाश की बेहन को कोल करते हैं और उसे कहते है कि ऐसा ऐसा है, उसकी वीडियो हमारे पास है, हमें पैसे चीए ह थोड़ी समझदार थी, उसने पुलिस को केस, पुलिस को ये केस रैपर किया कि ऐसा ऐसा कुछ हो रहा है मेरे भाई के साथ, और मुझे लगता है कि उस एक्स्टोर्शन की बज़े से उसकी जान गई है, फाइनली पुलिस में पूशता सी, समझ मैं है कि वो लड़की उसको बराबर से ब्लैक मिल कर रहे थे और उससे परिशान होके उसने अपना अपनी जान दी ये पूरा केस था